समाजवादी पार्टी को एक बैनर और लगाना चाहिए कि गर्व से कहो हम अति पिछड़े अति दलितों का हिस्सा लूटने वाली पार्टी है। चार बार बहुजन समाज पार्टी में सत्ता में थे मौर्या जी, तब याद नहीं आया, तब महिलाओं का अपमान नहीं दिखाई दिया, तब रामम शरणम गच्छामि। जब उधर बसपा की सरकार जाते देखा तब रामम शरणम गच्छामि। वो पहले बतावें कि वो हिंदू हैं। मौर्या जी से पूछिएगा कि आप हिंदू हैं। सत्ता पाने के लिए समाजवादी पार्टी ये षड्यंत्र कर रही है और इस षड्यंत्र को पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक सामान्य वर्ग सब लोग समझ रहे हैं। बीजेपी के नाम हम आ, कोई रजिस्ट्री किए हैं का कि पूरे देश में जो है हम बीजेपी को सत्ता में ले जाएंगे।
उत्तर प्रदेश में रामचरितमानस को लेकर राजनीति पूरी तरीके से गरमाई हुई है। अब पोस्टर भी शुरू हो गया है। समाजवादी पार्टी कार्यालय के ठीक सामने एक पोस्टर लगाया गया जिसमें कहा गया है, गर्व से कहो हम शूद्र हैं। तो ऐसे में इस पूरे मसले को लेकर हम बातचीत करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं om prakash rajbhar, जो सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। ये बताइए कि अब पोस्टर भी आ गया सामने कि हम गर्व से कहो हम शूद्र हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य ने जो चिंगारी छोड़ी थी वो आग बन रही है।
समाजवादी पार्टी को एक बैनर और लगाना चाहिए कि गर्व से कहो हम अति पिछड़े अति दलितों का हिस्सा लूटने वाली पार्टी है। गर्व से उनको कहना चाहिए। चार सितंबर 2013 को जब हाई कोर्ट ने आदेश दिया तो मुख्यमंत्री कौन था? अखिलेश यादव जी। हाई कोर्ट ने कहा कि 27 परसेंट जो पिछड़ों को आरक्षण मिल रहा है उसका बारह बारह जातियां लाभ ले रही हैं, इसको बांट करके उत्तर प्रदेश सरकार दे। तब अखिलेश जी को याद नहीं आया। प्रमोशन में आरक्षण खत्म किसने किया? दलितों का, पिछड़ों का, समाजवादी पार्टी। लाखों लोगों की रोजी रोटी चली गई, नौकरी चली गई, तब याद नहीं आया। आज सत्ता से बेदखल हुए तो याद आ रहा है। ये पिछड़े दलित महिलाएं याद आ रही हैं। चार बार बहुजन समाज पार्टी में सत्ता में थे मौर्या जी, तब याद नहीं आया, तब महिलाओं का अपमान नहीं दिखाई दिया, तब रामम शरणम गच्छामि। जब उधर बसपा की सरकार जाते देखा तब रामम शरणम गच्छामि। बेटी सांसद अपना मंत्री पांच साल तब नहीं दिखाई दिया, आज दिखाई दे रहा है जब सत्ता से बेदखल हुए हैं तो। तो ये विनाशकाली विपरीत बुद्धि है।
लेकिन स्वामी प्रसाद मौर्य का साफ तौर से मानना है कि मिर्ची उन तीन प्रतिशत उनको लग रही शंकराचार्य और ऐसे लोगों को, जबकि 97% ओबीसीज हैं और ऐसे हैं वो भी हिंदू ही हैं, तो उनको तकलीफ किस बात की? हम तो उनकी लड़ाई लड़ रहे हैं जो ओबीसीज हैं, एससी हैं, एसटी हैं, दलित हैं, पिछड़े हैं।
वो पहले बतावें कि वो हिंदू हैं। मौर्या जी से पूछिएगा कि आप हिंदू हैं।
उनसे खाली मिले तो उनसे पूछेगा आप हिंदू हैं, कैसे आप तीन परसेंट को खाली मान रहे हो हिंदू हैं, अपने को कह रहे हो हिंदू हैं, आप हिंदू हो कि नहीं पहले तो ये तो बता दो, कौन सी धर्म को मानते हो, और जिस धर्म को मानते हो उस धर्म में शूद्र कहां से आ गया? बौद्ध धर्म, <laughs> बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि, ये सत्ता पाने के लिए समाजवादी पार्टी ये षड्यंत्र कर रही है। और इस षड्यंत्र को पिछड़ा, दलित, अल्पसंख्यक, सामान्य वर्ग सब लोग समझ रहे हैं।
अखिलेश यादव कह रहे हैं कि जो रामचरितमानस को लेकर विवाद चल रहा है उसकी जो पंक्तियां हैं, हम कहेंगे कि वो सदन में, विधानसभा में भी पढ़ के दिखाएं, वो जो पंक्तियां हैं आखिर क्या, आ, पढ़ सकते हैं?
क्या अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री थे तो वो पंक्ति याद नहीं आई? उसको क्यों नहीं पढ़ा? तब उसमें पिछड़ों का, दलितों का, महिलाओं का अपमान नहीं पढ़ा गया। अब उस समय सही पंक्ति लग रही थी। सत्ता से बाहर होने के बाद सब दिखाई देता है, सत्ता में रहते हुए कुछ दिखाई नहीं देता है।
स्वामी प्रसाद मौर्य ये भी कह रहे हैं कि जो हिस्ट्री सीटर हैं, जो लोग ऐसे हैं, महंत बने हुए हैं और जिस तरीके की आ, कह रहे हैं कि उनके खिलाफ पहले होना चाहिए चीज़ें, उनके सामने चीज़ें लाए जाए। हमारे लिए तो सिर काटने की बात कही जा रही है, लेकिन ऐसे लोग भी कई हैं जो महंत और सत्ताधारी पे काबिज हो गए हैं और वो हिस्ट्री सीटर रहे हैं और ऐसे ऐसे उसमें रहे। अपनी पहले बात करें
तो वो हाई कोर्ट सबके लिए खुला हुआ है, सुप्रीम कोर्ट खुला हुआ है, वहां जाकर के क्यों नहीं अपील करते? कौन रोक रहा है? सरकार रोक रही है कि कोई नेता रोक रहा है? वो तो सबके लिए दरवाजा खुला हुआ, वकील करके आप वहां पेश हो जाइए कि फला फला अपराधी हैं, घूम रहे हैं, इनको गिरफ्तार किया जाए, इनके खिलाफ कार्रवाई हो, कोर्ट आदेश कर देगा।
रामचरितमानस को लेकर जिस तरीके से विवाद हुआ, ऐसे में बागेश्वर धाम में धीरेन्द्र शास्त्री ने कहा है कि ऐसे लोगों को मजा चखाना होगा जो लोग जिस तरीके की बात कर रहे हैं, सनातन धर्म को लेकर बात कर रहे हैं, और उनको यहाँ से उखाड़ फेंकना होगा बाहर।
देखिए, देश संविधान से चल रहा है। संविधान में सभी धर्मों के लोगों को एक समान रहने का और एकता को लेकर के भारतीय संविधान बना है। पहले पन्ने पे लिखा है समता, स्वतंत्रता, बंधुत्व, न्याय पर आधारित भारतीय संविधान। यहाँ ना किसी धर्म के खिलाफ बोलने की इजाजत है, ना किसी धर्म के अपमान करने की अनुमति है। सब सर्वधर्म धर्म सब बराबर है।
आप अभी महाराष्ट्र मुंबई जाते हैं और वहाँ पर बीएमसी की बात करते हैं कि उद्धव ठाकरे के साथ खड़े हुए हैं, बीएमसी में सपोर्ट तक की बात आ रही है सामने, तो ऐसे में क्या आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं? क्या वहाँ बीएमसी में आपकी पार्टी
देखिए, मैं गया था, कुछ समस्याएं थी लेकर के मैंने संजय राउत जी से और उद्धव ठाकरे जी से मिला। बात वहाँ राजनीति की शुरू हुई। हमारे लोगों की भी चाहत है कि वहाँ बीएमसी का चुनाव लड़े, तो उन्होंने हाँ, हाँ, हामी भरी कि बिल्कुल हम लोग मिलकर लड़ सकते हैं।
लेकिन आप अब वहाँ बीएमसी चुनाव लड़ेंगे और बीजेपी यहाँ पर है, तो कैसे आप फिर, क्योंकि
तो बी-, बीजेपी के नाम हम, अ, कोई रजिस्ट्री किए हैं का कि पूरे देश में जो है हम, अ, बीजेपी को सत्ता में ले जाएंगे? हम अपनी पार्टी के लिए लड़ रहे हैं कि हम किसी दूसरी पार्टी के लिए लड़ रहे हैं?
ठीक है, धन्यवाद बात करने के लिए। तो स्वामी, जिस तरीके से स्वामी प्रसाद मौर्य के बयानबाजी हुए रामचरितमानस को लेकर, बेबाकी से बात की ओम प्रकाश राजभर ने और साफ कहा है कि अब उनको ये चीज़ें याद आ रही हैं, जब अखिलेश यादव सत्ता में थे उस दौरान ये सब चीज़ें क्यों नहीं याद आई हैं। तो ये पूरे ढकोसले हैं और ऐसे में इन पर ना ही जनता ध्यान दे रही है ना ही अन्य। लखनऊ से कैमरा पर्सन गौरव गुप्ता के साथ आशीष श्रीवास्तव, UP Tak.